जान पकेल कर डोंक की ताइ पैफ जान लग रहे हैं मतलब अपनी जान की चिंटा को नहीं जिन कानुल नलए दो किलते हैं बेच दिये गर में कुछ नहें रहा अगा रहा बैच दिया पर मिरक को युस सोचले की चिंटा है जो सरकार ने उपर से बेज़ के बनवा दिया पर उस पे दर्वाजा नहीं लगा हुआ है आई शुमान कार नहीं बनवा रख्या ना भाई के बात फैमिली आइडी गलत थी फैमिली आइडी गलत क्यों थी इनकम गलत होगी तो ने ना एक ये टीम बनाई है की फैमिली आइडी, सरम कार्ड, पासपोर्ट ये जो जितने भी CSC की सर्विसी जन सेवा के अंदर के मादम से कोई जरूरत मंद जिसका कहीं काम नहीं हो रहा बाला जी ऑस्पिटल के सामने ये जन सेवा के अंदर खोल रखा देवा फांडेशन ने जरूरत मंद है उनका CSC का सारा का मूफ तोया करेगा अगले पूरे पांच साल तक तो फिर देवेंदर सारा हाथ कौन से गुटता रहे हैं नहीं एक तरीके से गुट की बात करें देखो यदी सहलजा जी रणदीब जी और किर्ण चोदरी जी यदी वो कॉंग्रेस के निशान के लावा किसी और चीज की वोट मांग रहे हो और जो दूसरे खेमे की बात कर रहे हो जैसे उड़ा साब है अभी तक 6600 परिवारों में जा चुका हूँ मैं डोर टू डोर गया हूँ बिल्कुल और 48,000 गरों के लिए मैंने अपने बड़े बड़े नेता बैठे हैं सभी दो मैं कहीं पैर जमन देंगे अपना अच्छा उस्पिटल चला रहे हो रोजगार खाली कहने के लिए रोजगार नहीं आएगा आपको उसका पूरा खाका त्यार करके देना पड़ेगा आपको बताना पड़ेगा कैसे-कैसे आएगा हाँ काम करने का तो सभी का राद्धा है आपके उसमें तो बसे भी चला रखी है नेता होना है यू आप यू और भी खड़े हो रहे हैं लेक्शन से अपकी बार सफीदो से अपने नाम बिशन होगे तो क्या लगता है टक्कर का होगा मुकाबला तो भी राम राम सहरा नहाराज सफीदो के उस्पिटल ता लाइव जुड़ा हूं जो अपनी दवाईया भी देवा है तो उसके डॉक्टर जो हाँ चर्चा मारे है आज गाम में कुछ प्रोग्राम कर रहा है कि कुछ बात है जो इनका दुबारा नाम जो है तने जाद अचल रहा है वैसे तो सिवाओं के लिए लगाता है इनका नाम जाना जावा है लेकिन इस जो चल रहा फिला डॉक्टर सहरा जी मार साथ बैठे है देवेंदर सहरा जींतर राम राम कर ला बैठ जेए जी बैठ जो राम राम आपकी दो वार राम राम जो आपने जो है यहां पोचे आप ठीक हो बहुत बढ़िया आप सुनाओ कैसा घर परिवार बिलकुल बढ़िय चर्चा में तो बाला जी ऑस्पिटल हमें इसा रहा है सफिद्धो में चाहिए के बातों दवायों की बातों और भी बातों आज चर्चा में कुछ और वज़ेद अच्छे रहा है जी आज मकर सकरांती के उपलक्स पे जो है नैंसाब हमने एक तरीके से अपने ऑस्पिटल क की तरफ से लगा लो या मेरी तरफ से लगा लो मेरा गाउं मलार है यहीं सफिद्धो में पढ़ता है और वहां हम जो हमारा गौर्मेंट स्कूल है हर साल यह प्रोग्राम करते हैं पिछली साल भी वहां एक जनुवरी को किया था इस बार मकर सकरांती का उपलक्स चुना उन उनको एक मान समान के तोर पे जो भी ऑस्पिटल की तरफ से मेरी तरफ से हम कर पाए वो किया सेकिंड बालाजी ऑस्पिटल की तरफ से दोनों पिल्लू खेडा ब्रांच की पूरी टीम डॉक्टरों की टीम डॉक्टर जाखड एमन्त और यहां डॉक्टर राजेश केसे एक उसके तोर पे अमने एक शेफ्टी एलमेट भी देने का काम किया यह आज मलार गाओं में प्रोगरम था और वहां बुजर्गों का आसिरवाद लेगे यह बात तो आपने बता दिया और इसके लिए पहला भी आपने वीडियो बनाई है और भी सारी बात देखी है कि होस्पिटल लगाता रही है काम करदार हो है कैम्प की बात हो अगदवाया की बात होगी यह तोरव हैं लेकिन आज एक और बात जुड़ रही है लोगों की चर्चा नूँ आ रही थी मतलब सुनने मैं लोगों से बाचित करी कि देवेंदर से रावात इलेक्शन की त्यारी खुद नहीं कर सकता एक तो मैं आपको बताओं यह अकेले का डिसीजन नहीं हो सकता मैं थोड़ा सा पिछे जाता हूं इस माद में जब एक डेड़ साल से लगातार ऑस्पिटल के जरिये लोगों से मिला और पहले भी बावजी भी एक तरीके से 20-25 साल से एक्टिव लोगो सेवा गर से ही मेरे को सीखने को मिली और यह लगातार मैं तो बच्पन से देखता रहा हूं बावजी किसी ने किसी प्रोग्राम में लगे रहते हैं और मेरे वड़े भाई साब भी आर्मी में तो हमने एक तरीके से अमने यह पूरा डेड़ साल हमें 17-18 प्रोग्राम 25-26 औ और कई गाउं में सिलाई सेंटर एक तरीके से समाज सेवा के तोर पे हम थोड़ा थोड़ा अपना करते रहते थे बट जब अपने जितने भी साती हैं जिनोंने मेरे को काम करते हुए देखा सार सबने एक डिसीजन लिया कि बढ़े लेवल पर करना है जब आप एक बड़े को SDM साहब से बात करनी है, DSP साहब से बात करनी है, तो मैं founder member के ओने के नाती सीरियस नहीं लेते हैं, तो जब बात आई कि राजनीतिक तोर पे भी हमें मजबूत होना पड़ेगा, तो हमने सबी साथियों ने मिलके डिसीजन लिया है, कि हमें एक राजनीतिक पारी की को अम एक राजनीतिक पार्टी में एक नहीं पारी शुरुवात करने जा रहे हैं, कौन सी पार्टी से? मैं बारतिय राष्ट्य कॉंग्रेस में सामिल होने जा रहा हूं, कहीं बात आपने वेरा गुट हम गुट कहीं चीज हो रही है, तो फिर देवेंदर सारा आत कौन से आत कि खुटता रहे हैं, देखो यह जो गुटो की बात होती है, यह आप सब मीडिया में सारी चीज आप भी देखते रहते हैं, तो हर आदमी का काम करने का तरिका रहता है, राउल गांदी जी का भी एक तरीका अलग है काम करने का, ये गुट की बात करे, अब यहां आप आप ही बता दो कुण सा गुट मेरको तो लोगों से सुनने में आई है कि इसकुमारी से गुरुप से जो है देवंदर सार आत्यारी कर रहे हैं नहीं एक तरीके से गुट की बात करें देखो यदि सहलजा जी रनदीव जी और किर्ण चोदरी जी यदि वो कॉंग्रेस के यह भी टीम बना के काम कर रहे हैं काम तो कॉंग्रेस के लिए कर रहे हैं इकठा काम कर रहे हैं वो कुछ सातियों को उस तरीके से जोड रहे हैं जोड तो कॉंग्रेस के लिए रहे हैं गुट हाँ कहने में गुट ना कहके मैं इसको एक तरीके से टीम रिप्रेजेंट करू जी डिपेंदर उट्डा जी की आच्छी हो है लिपेंदर उट्डा जी की बात करा है तो फिर वह गुरूप क्यों चुना है एक संग्टन चुनने की बाता है एक आपने टीम चुननी है अब बहुत जो जिद्डी उड्दा स्टा जाता तो फिर आप समाज का जिस उसका नितरतव करते हैं वो अपने आप में नहीं पूला है बट एक तरीके से यदि अगडे पिछडे की बात करते हैं यदि जो है गरीब आदमी का बहुत गरीब की बात को जैसे गराउल जी ने पिछे अपने ऊसमें गोशना पत्र में भी लिखा था कि कि हर परिवार को बातर बातर जार रुपे हर साल आना और लेडिजों को भी जिन राज्यों में हमारी सरकार है कॉंग्रेस पार्टी की वहां गरीबों के लिए बहुत अच्छा काम करते हैं तो जब सहलजा जी की बात आई हमारे साथ यह ने कहा यदि कोई एक तरीके से जिस जिस गुरूम से साल जाज जी काम कर रहे हैं जिस संदेश को लेकर यात्रा निकाल रही है वह एक तरीके से जो सेल हञा की जो लडाई लड़ रही है उस पिछडे वरक की लडाई में हम भी उनके साथ से योग के तोर पे पूरी अच्छे तरीके से यह कोशिस करें गरीब आदमी सरकारी स्कूल में प्राइवेट ऑस्पिटलों में और सरकारी अस्पतालों में कोन जो कोन जा रहा है सरकारियों का पैदा सर्विसीज का कौन लेता है गरीब आदमी लेता है गरीब आदमी की लडाई यह दी कोई एक तरीके से हमारी नजर में और कोई गुट गुट वाली बादमी है टीम में टीम में काम करें मैं भी ज्यादा गुट वगारा मैं नहीं जाना चाहूंगा क्योंकि देखो रास्ता कोई भी हो लेकिन मंजील अची हो नीची है सफिद्धों की जनता बाट देखनगा गरी है काम कोण करका दिखाओगा बडिया देवेंदर सारा अट पर कुकरिये कीन करला है अक देवेंदर सारा अट बडिया काम करका दिखाओगा अलाकि पता है मैं अभी कि बाला के पहले पूरो मंत्री जी की बात करें, पूरो विदायक जी भी बात करें, उनसे पहले पूरो विदायक जी की बात करें, और मोके के विदायक की बात करें, सब अपने अपने तरीके से काफ करते हैं, सब का अपना अपना एक तरीका है, मेरा मानना ये है कि जो चीज अभी है है सफिब्दों में उन में आपको मोनीटरिंग करने की बहुत ज़्यादा जरूरत है यदि मैं एल सर्विजीज की बात करूँ सरकारी होस्पिटल सरकारी पिएच्ची से गाउं में चोटे चोटे जो कर स्टाफ है बैठा है उन उनके साथ बात करने वाड़ा और एक तरीके से सकूलों की बात करें चानवे सकूल हैं सरकारी उन में मोनीटरिंग के तोर पे देखो सरकारी जो टीचर होते हैं उनके पास बच्चे पढ़ाने के इलावा कभी लेक्षन आगे उसमें जाना कभी जन संक्या की गिंती करने उसमें जाना तो सरकारी टीचर के पास तो पहले इतना वर्कलोड है तो उनको एक टीम की तरह एक टीम वर्क की तरह सफिद्दों का नुमाइंदा बहुत अच्छे त्रिके से मोनिटरिंग करें और मेरा यह मानना है हमारे यहां खेतिक किसानी करने वाले बहुत लोग हैं और किसानों की बात करें यह पूरा देश गुआ इस बात का यदि किसानों की सच में कोई चिंता करती है तो कॉंग्रेस पार्टी करती है और कॉंग्रेस पार्टी औ और मेरा अपना ये मानना है नीजी तोर पे यदि हम किसी चीज की डिरेक्ट बेनिफिट नहीं दे पारे तो उनको किसी ने किसी चीज में पैसे बचा के दे सकते हैं यदि उनके घर में आरी बिमारी होगी और सरकारी अस्पताल अच्छा है प्राइवेट में ने ले जाके व वो बच्चों को पेट काटके प्राइविट स्कूलों में पढ़ा रहे हैं, मैं विरोध भी नहीं कर रहा है, पढ़ाओ आप, जिसका बेओ तो वो पढ़ाएगा, पर जो सेलजाजी लड़ाई लड़ी हैं, वो लड़ाई एक तरीके से ग्रीब जो परिवार हैं, जुरूरत लेवल पर लेके जाया जासके, इसके लिए पूरा ब्लीव प्रिंट, पूरी सारी चीज़े डिटेल में त्यार हैं, और मैं एक तरीके से आपको बता दूं, हम अभी तक 600 परिवारों में जा चुका हूं, मैं डोर टू डोर गया हूं बिल्कुल, और एक 48,000 गरों के लिए मैंने जो है, 2024 का कलेंडर बनवा रखा है, उस कलेंडर के जरीए मैं जा रहा हूं, अपनी बात रख रहा हूं, उस कलेंडर में मेरा सपस्ट विजन भी लिखा हूँ है, मेरे पास क्या प्लान है सविद्दों के लिए, यदि Health Education की बात करें, Third Pay, रोजगार की बात करें, रो यह पूरा खाका त्यार है, यह डिटेल्ड में जब यातरा करेंगे, और इस यातरा को हमने एक तरीके से आसिरवाद भी लेने जा रहा हूं, जन आसिरवाद यातरा का नाम दिया है, इस यातरा में बुजर्गों से, नोजवान सातियों से, और मेरी तो खास तोर पे नोज साती को चुनना, वो क्योंकि देखो, यह भी नहीं कहा रहा है, बुजर्गों ने बहुत अच्छा काम किया, अपने अपने लेवल पे करते हैं, पर हमने जो अब इस बारलक से रखा है, कि पांच से दस हजार, ऐसे यूवा सकती, जो यदि किसी सरकारी स्कूल में वरकलोड नहीं के कारण टीचर नहीं है, वहां टीचर अविलेवल कराए, यदि सरकारी अस्पताल में कोई चीज की जुरूरत है, किसी को बल्ड लेके आना है, जीन से, या पानी पत से, किसी की फ्लेट लेट कम होगी, तो ऐसा समू, ऐसा एक ग्रूप हम बनाने जा रहे हैं, जो हर हर समय सफिदो की लोगों की सेवा के लिए तत पर रहे के काम करेगा दिन और रात. जानी में लेके जा रहे हैं कि यहां बहुत बड़े बड़े उद्योगपती इलेक्शन लड़ते हैं, उनसे कैसे पार पाओगे, देखो, वोट किसको डालनी है, वोट उन आदमी, उन वोट्रों को डालनी है, जो नॉर्मल घर परिवारश आते हैं, उसमें अमीर भी हैं, हर तरीके के लोग हैं, और आप किसी को बाउंडिड नहीं कर सकते हैं इस चीज में, कि आपको पैसे वाड़ा ही चुनना पड़ेगा, ऐसे थोड़ी लिखा हुआ है कहीं, विधायक उसको चुने, नुमाइंदा उसको चुने, जिसके वीजन में आपको दम लगता है, जिस कोई भी चीज राजनीती, जैसे मैं जिस भी वेबसाइश से जुड़ा हूँ, एक बात अपनी पूरी टीम को कह के आया हूँ, एफिडेविट दे के आया हूँ, भाई, आप समालो काम को, टीम बनी हुए हैं, जैसे डॉक्टर राजेज हैं, डॉक्टर एमंत हैं, सुनी, जो देखते हैं मेरा काम सारा, तो भाई, आप समालो काम को, क्योंकि राजनीती मेरी नजर में, कभी भी पार्क टाइम ने हो सकती, फूल टाइम, यदि हमने यदि परवेश किया है, तो पूरा खाका, पूरा प्लान बना के आया हूँ मैं, और आप जिस तरिके से, जिस बा किया, तो जब उनका बेटा, उनका छोटा बाई, इस चीज में उतरा है, तो मैं उनसे एक तरीके से, राजनीतिक तोर पे आसिरवाद भी लूँगा, और मिलके भी आऊंगा, और एक तरीके से, उनको मैं जान तक समझता हूँ, जैसे नुमाइंदे सभिद्दों के हैं, व जो सरकार ने उपर से बेज के बनवा दिया, पर उस पे दर्वाजा नहीं लगा हूआ है, आज भी उस पे, आज क्योंकि इस यातरा के दौरान जब पिलू खेडा से स्टार्ट की, तो उन गरों में भी गया, जो दर्वाजा नहीं लगा हूआ हूआ, उस पे किसी कारण से, सरकार ने को फैसलेटी परवाइड करा दी, एक सोर्चिस तक हो सकती है, उसके उपर टंकी भी धर्मिये हैं, उसमें पर पानी भी चलना चाहिए, तो वो दर्वाजा भी लगना चाहिए, उस लेवल तक, जिन टोइलेटों में आज भी विवेस्ता नहीं है, जिन पे बचिय सरकारी सकूल में एक तरिक्के से वो सब एक अलग इशू हो जाएगा, पर इतना कहना चाहता हूँ, बहुत छोटी-छोटी बाते, बहुत अपने दिमाग में खाका बिठा के आया हूँ, कि बहुत जीरों से लेके और नेक्स लेवल तक का काम करना है, जी, काम करने का तो समाज सिवा के जरिये राजनीती में परवेश किया, तो आपने, मैं स्टार्टिंग में कह रहा था, कि समाज सिवा एक लेवल तक हो सकती है, उसके बाद आपको राजनीती में आना ही पड़ेगा, आना भी चाहिए, स्वागत भी है, मैं ये कह रहा हूँ, सभी युवाद, जितने भी 37s अभिद्धो के मेरी वीडियो सुन रहे हैं, जो भी कहीं के भी पूरे रियाना के सुन रहे हैं, आपको तो पूरा रियाना चुनता है, जो भी सुन रहे है, भी आप जब तक युवाद जगरती नहीं आएगी राजनीती में, तब तक अमूल चूल परिवर्त करके टेस्ट पाड़ेगा 200 रुपे में नोकरी लगजेगा टेस्ट पाड़ेगा यह नहीं लगेगा तो इंटर्वु करके कंपणी में लगेगा कहीं नहीं ऐसे पर मेरी तरफ से यह है कि जैसे आप बसों का उलेक कर रहे थे बस कीस चीज के लिए चला रही है बस आपको सरक सफिदों में भी हो सकती है वो सफिदों में कोजिस करो आप कि सफिदों में वो फैसलेटी मिले जिसमें बसमें बैठके वहाँ जाना पड़ रहा है क्या CT scan MRI और ultrasound की विवस्ता सफिदों के सरकारी स्कुल में काड़वा में नहीं हो सकती बिलकुल हो सकती है आपको वो चीज आप आपको एतना मजबूत होडा चीए कि आप सफिदों के लोगों के जो है ऐसे चोटे-चोटे काम उनको लगे की यह जैसे हमारे घरका अदमी है घरका बड़ा बाई है चाच्चा है ताउ है उनको लगना चीए किwarल में कूई काम स्टार्ट करते हैं तो उनको लगना च यदि काम करना चाहता हूझ मैं चुन लेना अब तक जो भी मैंने अपने लेवल पर कीए यदि आपको अच्छा लगे ऐसे आपको को लगे कि मेरे को और बड़े ही लड़ाई रखनी हमने देखो मुद्धे अलग अलग हो सब्सक्राइब आइडिलोजी का फरक होता है बीजेपी की अलग है कॉंग्रिस की अलग है और गुटो की बात करे हो मैं इसको टीम बानता हूं गुट नहीं मानता है युवाओं के अभी आपने बात करे थी युवा कि मैं युवाओं के लिए अच्छा काम करका दिखाऊंगा क्योंकि युवाओं आप युवाओं की समझते हो हर चीज में एक समय लगता है मेरा अपना ये मानना है योदि रोजगार की सफिदों में बात करें आप अपने बाई पे एक विश्वास रखना ऐसी जदा तो मै खेता नहीं पर दो से तीन साल के बाद एक ऐसी विवस्था बना के देंगे कि मेरा अपना ये मानना है कि उसमें मैं कामियाब होंगा नहीं होंगा पर एक तरीके से जो चीज आप बार करते हो आप बार बीस जार रुपे की नोकरी पाते हो खर्चा वो सारी चीज़े एक ऐ ऐसी विवस्था जरूर करने आपको सफीदों से बार जाने की जरूत नहीं पड़ेगी चाहिए आप उस तरीके से क्योंकि मैं मैं जिस भी समू से जड़ा वो रियल स्टेट डिवलोपर एक तरीके से अम जो है यहां पर डिवलोप करके उस रोजगार के अवसर भी पैदा कर सकते हैं और यदि जैसे अब यहां पे नेशनल आईवे निकले है तो सीदी सी बात यहां इंडस्ट्री भी लग सकती है पर नुमाइंदे को उस चीज के लिए ट्राइ करनी पड़ेगी कंपनियों से बात करनी पड़ेगी एमुयू कराने पड़ेगी उनकी शेल्यू करा वही आदमी सफिदो में अमोलचल परिवर्तन ला सकता हूं उसमें मैं भी हो सकता हूं दूसरे साथी भी हो सकता है कोई दिल्कुल देवेंदर सहरावज से हमने बाचित करी और लगातार बाला जी ऑस्पिटल का नाम चर्चा में भी रहा बही आपने देख्या है कि त novamente बाचका हूँ मुकावला कैसे क्या रहा हों और मैं ये मानता हूं और मैं तो ये retip रहा हूं के जो इस तीस साल से राजनीती कर रहे हैं सा के आप अपने बच्चों को आप युवासाथियों को उतारो इस बार क्योंकि देखो आपकी राजनीती पूरे सफिद्गो least अम यहां अपस में कौई लड़ाई थोड़ी कर रहे है पर राजनी टिक तोर पर सबका अपना-पना वीजन होता है मैं यह मानता हूँ जो काम मैं कर रहा हूँ मेरे को छोड़के दूसरा करे उसको छोड़के दूसरा करे जिसको भी सफिद्धों के लोग पसंद करेंगे पर ये है जिसको एक बार चुलने उसके उपर आकोणा चीए आदमी आके बाज्जू पकड़के ले जा भाई दवेंदर तने नुका आदा यो कराया नी ओ जगाता हूँ ओ जगाता ही ओ जगाबाई तो देखो हर काम करने का दिकाता है मिरको क्यूंकि मैं जीस जीस इंसान के साथ मेरे को छह-साथ साल लगार काम करने का मौका मिला वह एकराजनीर्परी और मैंने वहां उनकी न को लोग सेवा करते वे देखा है गरीवके पड़ियों देखिए और एक बात मैं कहा देता हूं आपको जब राजनीती में आदमी आ जाता है तो फिर उसका जीवन राजनीती की हो जाता है एक तरीके से वो उसका परिवार पांच पांच लोगों का परिवार नहीं होता फिर उसका परिवार डाइलाक लोगों का परिवार है और एक अपना ये मानना है जिनोंने आपको पसंद नहीं किया और आप आपको सफिदो का विदायग बनना पड़ेगा ना कि अपने कारिये-करताओं का विदाइक कारिये-करताओं के प walls पर ते आप की सद्वावना उनसे ज्यादा जरूर हो तो करो कोए आसी चीज भी नहीं चेल कि है कि आप हम लगा विए वाय बहुत्र में चाठा टाओ जिनने राजनीर्थ की पर जो भी बड़े वाईसाग मैं यही आज जोड़ के खेना, कभी आप अपने मन में एक बात हैं रखणा, कि दविंदर को एक तरिके से विरौध का काम नहीं, आप अपने तरिके से काम कर रहे हूं, अमने आपने तरिके से करना है, कभी आपको कोई छोटी और अलकी बात दविंदर कभी करता वा नजर नहीं आएगा क्योंकि जिस समाज में जिस परिवार में मैं पड़ा बढ़ा हूँ एक तरीके से पूरे एक इस समाज में फोजी परिवार को ऐसा माना जाता है कि वह असूलों के पक्योते हैं किसी से बैर बाओ और मे किसी के साथ अब्यूस बुल ला हो किसी के साथ कोई आज तक आपको पूरे सफिद्धों में बात तरगाओं में कभी कोई एक अदमी ऐसा नहीं मिलेगा जिसके साथ मेरी बहुत चीत है और और ओनी भी चीए और मैं तो खास तोर पे मेरी ये अपील भी है सफिद्धों के भी वाव से बाई जो टैंथ और पलस्टों में क्योंकि पांच साल का टेनोर होता है एक विदायक का जो बच्चे आज पलस्टों में हैं वो ग्रेजुएशन करके दो साल उनके पास होंगे वो नोकरी भी लग सकते हैं आपका विदायक ऐसा होना चीए कि यहाँ पे जिन कं लोमा कर रखा पॉल टैकनिक का जिन बच्चों ने भी टैक कर रखी है वो इंडस्ट्री आप आए रिकूरूटमेंट करें और यहां से अमारे बच्चों को लेगे जाएं पर वो तब होएगा ना जब आपको परमानेंट राजनीती करनी पड़ेगी आप परमानेंट वे कि आप मारे बच्चों को चुणो और उनको रोजगार दो कभी किसी तरह की कोई समझ्या नहीं आएगी और यदि वो कहेंगे कि यहां पर हम लगा सकते हैं किसी चीज़ का पलांट तो आप लगाओ यहां पर आपको जमीन दिलाने का भी काम करें इस तरह का पूरा ब्ल नहीं पक करूं को दिलानी हैं यदि आपने मन बणा लिया पर इस बार जितने भी जाचा आउं है लिस आप ने बच्चों की माननीं है पने इस बार उपने बैटे की बहु की माननी है उनको लगे कि हमारे बीच का बाई बन सकता है जिस मेरा को है मेरा कोई वोलेंटियर नी मेरा कोई कारिय करता नी बाई हूँ देवेंदर हूँ सिद्धा मेरा नंबर है आप फोन करो आद दिरायतने थार आप भाई खड़ा पाऊगा और इसी तरीके से दूसरे जो युवासाते उनको भी इस तरीके से काम करना चाहिए मेरी तो यही सफिद्धों की जनता क्या कुछ कहेगी देवेंदर सहरावाद के बारे में क्योंकि आप लगातार इनको देखते रहे तो बाला जी ऑस्पिटल यही में रोड जीन रोड जीन रोड जीन सफिद्ध रोड पही है आके इंसे बाचीत भी कर सको हो पिलो खेड़ा में भी एनक नितिक तोर पर नहीं मनते तो सेकिंड केंडिडेट यह दो आदमी गाओं के लेवल पर हमने ओकर रखा है बही गाओं में कोई इकनोमिकल श्ट्रॉंग नहीं है और उस बच्चे की डिलीवरी होनी है जिस लेडिस की डिलीवरी होनी है और वो सरकारी में गया वहां से इमको फोन कर देंगे आपके डिलीवरी के कोई पैसे या बिल्कुल सस्ते में इलाज होता है या क्योंकि बिल्कुल किये हैं जिन्होंने किये हैं अब हम यह मुहिम भी चला रहे हैं क्योंकि देखो कोई भी चीज आपा करते हैं तो उसका पता लगना चीए और दूसरे तो रुपे आगे वीडियो आया करेंगी हमारी जिसकी भी एक तरिक्के से मैं यह मानता हूं यदि किसी के 500 रुपे बचाए है न तो वह 500 रुपे से अपनी कोई और चीज घरीद लेगा तो घर में चीज पोची तो मेरा तो मकसद भी यह है वैसे ही नॉर्मल रेट रहते हैं ह हमारे ऑस्पिटल के और मैं यह नहीं कहता कि आप यहाना मेरा तो वीजन है यहीं सरकारी अस्पतार सफित्दों के दो नौच्छे होंगे काड़वा का और यह तो प्राइवेट जितने भी अस्पतार है क्योंकि घर से आदमी यही सोच के आता है कि खानपूर इलाज तो यहां भीड़ो एक होस्पिटल इतने लोगों की वो नहीं कर सकता और सब सरकारी से सर्विस से भी खुछ नहीं होते तो जो प्राइवेट होस्पिटलों में भी एक तरीके से उर्जा मिलने का काम होगा जितने मेडिकल स्टोर सफित्दों के उनको भी दूसरी चीज एक फैमली आइडी गलत क्यों थी इनकम गलत होगी तो आमने ना एक यह टीम बनाई है कि फैमली आइडी सरम कार्ड पासपोर्ट यह जो जितने भी सीसी सर्विस जन सेवा के अंदर के मादम से ऐसे साथी समसुदीन और असोक दो ऐसे उर्जावान साथी जो इस टीम का इसा ब सारा उसे कराओ कोई जरूरत मंद जिसका कहीं काम नहीं हो रहा बाला जी ऑस्पिटल के सामने यह जन सेवा के इंदर खोल रखा देवा फाउंडेशन ने यह हमारी एक नीजी तोर पर फाउंडेशन है हम इसमें एक टिवीस मेंबर हैं हम एक तरीक के से हमने बेडा उठाय सफिद्धों के लोगों की जीन जो जरूरत मंद हैं उनका CSC का सारा कम मुपत वया करेगा अगले पूरे पांच साल तक और तीसरी चीज अगले पूरे पांच साल तक है बिल्कुल पूरे इलेक्शन तक तो नहीं कि इसलिए इसलिए कोई भी चीज की शुरुआत करती हो ओ सफिद्धा इलेक्शन का मारा कर रहा हो ना ऐसा नहीं है जो जीन साथियों को जोड़ा है और यह तो एक शुरुवात है आगे आगे पिल्लू खेडा की साइड भी क्योंकि यह भी पूरी पूर्ती नहीं कर पाएंगे बातर गाओं है अभी तो हमने पांच जोनों में बढ इजुकेशन में देवा फाउंडेशन ने सरकारी सकुन्लू में पढ़ने वाले बच्चे जिनके माबाप उनको टूशन का पैसा अफोर्ड नहीं कर सकते क्योंकि आपको भी पता है कि किसी ने नोन मेडिकल ले ली तो उसको फीजिक्स कमेस्ट्री मैथ पढ़नी है इसने सरकारी में पढ़ा रहे हैं उसी साब से काम नहीं करते हैं खर्चे बहुत हैं बहुत महंगाई है तो फाउंडेशन ने लक्षे बनाया है कि वह सड़े तीन बजे चुटी होने के बाद सेनेमा मार्केट में जहां पे पहले गलेक्सी सेंटर होता था उसी सेंटर में मैडम पढ़ाएंगी और वह बिल्कुल अमारे साथ इस मुईम के साथ जूड़ी हैं कि 10 और पलस्टों के बच्चों की ऐसी त्यारी कराओ इस प्राइवेट स्कूलों के बच्चों के जैसे उनके रजल्ट हैं तो यह हमने यह लक्षे भी रखा है यह हम एडमिसन स्टार्ट हो हैं आप एडमिसन ले सकते हो यह नंबर जारी कर रखा हमने एक तरीके से यह सारी सारी जानकारी आपको बाला जी ऑस्पिटल के सामने नीचे सी से मिल जाएंगी आप एडमिसन करा सकते हो अपना और यह मारस तक 10 प्लस टू के उसके बाद भी सी बीकोम जिसको भी साथी को मैथ साइस कुछ भी पढ़ना है वहां जाके पढ़ सकता है और जो साथी वहां नहीं आ सकते वह ओनलाइन भी देख सकते हैं इस कलासिस को यह सर्दी की छुटियों के बाद तुरंत स्टार्ट होने वाली है और यह ओनलाइन रिकोड़िड यह सब कुछ रहेगा यह तीन सर मिलेगा वह आप उठावी सको हो फिलाल देवेंदर सहरावत के बारे में के कुछ काना कमेंट मैं जरूर बता दियो राम राम सार्याने